नमस्ते दोस्तों, आज मंडे है और हर बार की तरह मंडे के दिन हम लोग कुछ stock प्रेडिक्शन यहाँ पर देते हैं और आप देख पाएंगे कि पिछले दो तीन महीने से मैं ये प्रेडिक्शन आपको दे रहा हूँ और जिसका परफॉर्मेंस आपने देखा है। ये जो stocks आपको सजेस्ट किए जा रहे हैं ये स्टडी पर्पस से सजेस्ट किए जा रहे हैं और इनको अगर आपको रियल टाइम में रिटर्न्स देखने हैं तो इसके लिए आपको छः महीना एक साल का इंतजार करना पड़ सकता है। इसमें आपको बीस परसेंट से लेकर सौ परसेंट तक के अप मूव्स दिख सकते हैं। पिछले वीक में या लास्ट वीक में जो भी stocks दिए गए हैं वो भी काफ़ी अच्छे फंडामेंटली भी है, काफ़ी अच्छा करेंगे आने वाले समय में। पिछले वीक में कुछ selling pressure mid cap small cap पे देखा गया है, लार्ज कैप भी सेलिंग प्रेशर में था, तो हो सकता है कुछ stocks नीचे गए हैं लेकिन वो नीचे नहीं रहेंगे, वो जैसी ही अपने सपोर्ट जोन के आसपास पहुंचेंगे आपको वहां से काफी अच्छा मूव दिखने को मिलेगा। तो आज ये आपके स्क्रीन पे जो stocks दिख रहे हैं काफी अच्छे अप ट्रेंड में मुझे दिख रहे हैं और आने वाले समय में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे। मैं टारगेट नहीं दे रहा हूं, खाली यहाँ पर बाइंग प्राइस और एसएल की बात मैंने यहाँ पर लिखी हुई है। टारगेट के लिए आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ मेंटेन रहना पड़ेगा और आने वाले एक साल में या छह महीने में आपको इसमें काफी अच्छा अप मूव दिखेगा। सो लास्ट वीक में जो भी सेलिंग प्रेशर था, हो सकता है इस वीक में वो सेलिंग प्रेशर खत्म हो जाए क्योंकि एक अच्छा सा correction small cap mid cap में और लार्ज इंडेक्स में भी आया है। आज के जो प्रेडिक्शन है इस तरीके से है कि आपको बीएसई का stock काफी दिनों से डाउन ट्रेंड में था और पिछले दो तीन महीने से काफी अच्छा इसने मोमेंटम देखा गया है और तकरीबन तकरीबन ग्यारह सौ नाइन्टी सिक्स पे बारह सौ के आसपास ट्रेड कर रहा है। यहाँ से काफी ज्यादा बढ़ने के आसार इसके दिख रहे हैं, तो आप एक हज़ार पचास के स्टॉप लॉस से स्टडी पर्पज से इस stock में भी बने रह सकते हैं। फंडामेंटली भी कंपनी काफी अच्छा कर रही है और आने वाले समय में और ग्रोथ पोटेंशियल प्रॉफिट में भी दिखेगा, आरओआई भी अच्छा रहेगा, तो आप इसमें पोजीशन बना सकते हैं। टाटा पावर, पावर सेक्टर पिछले एक साल से काफी अच्छा मोमेंटम में दिख रहा है और टाटा पावर इसमें से काफी बढ़िया कंपनी है। दो सौ सत्तावन का आज का रेट है और दो सौ पैंतीस के स्टॉप लॉस के साथ आप इसमें अपनी पोजीशन स्टडी पर्पज से बना सकते हैं। फिर ज्योति राइजिंग करके कंपनी है, तो ये भी सत्रह सौ के आसपास stock चल रहा है, सोलह सौ छियासी पे है और साढ़े पंद्रह सौ के स्टॉप लॉस के साथ इसमें भी आप स्टडी पर्पज से पोजीशन बना सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो भी stock आपको सजेस्ट किए जा रहे हैं इसमें आपको कितना वेटेज देना है, कितने समय तक इसमें बने रहना है, किस तरीके से ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेंटेन करना है, ये सारी चीजें आपको पता नहीं है। तो कोशिश ये करें कि डायरेक्टली मार्केट में जाकर पोजीशन ना लें। इसमें रिस्क काफ़ी ज़्यादा है और रिवॉर्ड कितना है ये आपको पता नहीं है, तो मैं ये स्टडी पर्पस से ही आपको सजेस्ट करूँगा। इसका और एक रीज़न ये है कि आपको कितना वेटेज कहाँ पर देना है और पोर्टफोलियो हर मंडे अगर मैं आपको स्टॉक बताते रहूँगा पाँच पाँच, तो आप अपने पोर्टफोलियो में कितने स्टॉक ले सकते हैं। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह से बीस स्टॉक्स का ही पोर्टफोलियो आपको बनाना होता है। तो इसका, इसके रीज़न की वजह से आप इन स्टॉक्स में पोजीशन ना बनाएं। अगर बनाते भी हो तो पंद्रह बीस स्टॉक में और फिर इससे ज़्यादा नहीं। और रिस्क रिवॉर्ड मतलब क्या है कि कंपनी कौन से सेगमेंट में काम कर रही है, कितना वेटेज मतलब कितना परसेंटेज अमाउंट उसमें investment करना चाहिए, ये सारी चीज़ें आपको अगर पता नहीं है तो आपका इनबैलेंसिंग होगा और पैसे कमाने की जगह आप पैसा गंवा सकते हो। दूसरा, आपको अगर sharemarket में सक्सेस पानी है तो कोई भी टिप्स पे बाई नहीं करना होता है, मेरी हो या किसी और की हो। टिप्स पे बाई करने वाले लोग पैसा जनरली गंवाते हुए देखे गए हैं, बिकॉज उनको नहीं समझ में आता है किस तरीके से उस पोजीशन को टैकल करना है। देखिए, लास्ट वीक में जो भी मैंने यहाँ पर स्टॉक प्रिडिक्शन दिए थे उसमें से आई थिंक सारे के सारे स्टॉक निगेटिव में चले गए। अब, अब लोग डर गए होंगे, परेशान हुए होंगे कि क्या ये सही जाएगा नहीं जाएगा, और फिर आपको पता नहीं है फंडामेंटली कंपनी क्या कर रही है, क्यों सेलिंग अभी आ रहा है, या बहुत सारी चीज़ें जो मार्केट में अप डाउन्स होते रहते हैं, उसका अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आपको रात को नींद भी नहीं आएगी। अगर हेवी पोजीशन आप किसी स्टॉक में ले लेते हो तो फिर दिक्कत हो जाती है। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आप डायरेक्टली पोजीशन ना लें। If you want to invest then connect with us कि अगर आपको कुछ investment करना है या आपका जो भी एडवाइज़र होगा उसके साथ बात करके फिर आप एलोकेशन करके सही तरीके से अगर पोर्टफोलियो बनाएंगे तो you will get lots of return in this market. मैं ये सारी जो चीज़ें यहाँ पर बता रहा हूँ और इसका रीज़न ये है कि देखो, मैं ये आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप investing से भी पाँच छः महीने साल भर में बीस तीस परसेंट चालीस परसेंट के रिटर्न सालाना आराम से बना सकते हो और ये प्रेडिक्शन से आपको प्रूव होगा कि यस ये बन सकते हैं। जिससे ये sharemarket गैम्बलिंग है या सट्टा बाजार है, ये जो बातें बाहर चल रही है उससे आप बच पाओ। और दूसरी बात यह है कि मैं आपको बताऊं कि फ्यूचर ऑप्शंस या बहुत सारे लोग बहुत सारे ऐप्स दे रहे हैं, बहुत सारे एआई आ रहे हैं, मतलब ऑटो ट्रेड आ रहे हैं, उसमें अगर अटकते हो तो कुछ समय तो आपको पैसे मिलेंगे, लेकिन सही स्ट्रैटेजी ना होने की वजह से वहां पर भी आपको लॉसेस को फेस करना पड़ सकता है। और बंद करो यार, लॉसेस करना बंद करो sharemarket में। अगर सही जानकारी नहीं है तो वो कुछ दिनों तो प्रॉफिट दे सकता है, लेकिन लंबे समय में आप उसमें बहुत ज़्यादा सालाना आराम से बना सकते हो। और ये प्रेडिक्शन से आपको प्रूव होगा कि यस ये बन सकते हैं। जिससे ये sharemarket गैम्बलिंग है या सट्टा बाजार है, ये जो बातें बाहर चल रही है उससे आप बच पाओ। और दूसरी बात यह है कि मैं आपको बताऊं कि फ्यूचर ऑप्शंस या बहुत सारे लोग बहुत सारे ऐप्स दे रहे हैं, बहुत सारे, तो फॉर दैट रीज़न मैं आप सबको सजेस्ट करूंगा कि सिर्फ ये स्टडी पर्पज से ही इसको देखें। फिर चौथी कंपनी है परसिस्टेंट सिस्टम्स। परसिस्टेंस अभी 5850 के आसपास ट्रेड कर रहा है और 5700 का मैंने यहाँ पर स्टॉप लॉस दिया है, मेंटेन रखे। इसमें भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ आने वाले समय में आपको दिखेगी। ये जो सारे stocks हैं ना, काफ़ी अच्छी तरीके से अप मूव में है और ये महंगे भी है मार्केट में। और मेरा सिंपल सा फंडा है, मैं हमेशा बताता हूँ कि जो चीज़ मार्केट में महंगी होती है वो और महंगी होती है, और जो चीज़ मार्केट में सस्ती होती है और सस्ती होती जाती है। और जनरली लोगों का थिंकिंग इस तरीके से होता है कि सस्ता बाय करो महंगा बेचो, लेकिन मार्केट में ऐसा नहीं होता है। मार्केट में आपको महंगा बाय करना होता है और महंगा बेचना होता है। तो ये जो stocks है काफ़ी अच्छे अप मूव में है और पिछले एक साल से आई थिंक कम से कम इन stocks ने 100% मतलब डबल दुगने हुए हैं और यहाँ से 3 गुना 4 गुना बनने की कैपेसिटी इनमें है। तो फंडामेंटली अच्छा है, सारी चीज़ें अच्छी है, तो आपको इनमें बने रहना चाहिए। तो परसिस्टेंट सिस्टम आपको 5850 और स्टॉप लॉस है 5700। बैक्टर फूड है 988 पे इसको बाय करो। और ये पीछे भी मैंने किसी वीडियो में बताया था बैक्टर फूड, और आई थिंक वहाँ से उसने काफ़ी अच्छे रिटर्न बनाए हैं, तो डेफिनेटली इसको भी आप देख सकते हो। सो ये अगर वीडियो आपके काम की है, बहुत सारे लोग मार्केट में लॉस कर रहे हैं तो उनके काम की है, तो ज़रूर शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करें। दूसरी बात यह है कि मैं अभी मेरे नेटिव प्लेस में हूँ, मेरे पिताजी लास्ट टू लास्ट वीक नहीं रहे, तो वेरी सॉरी कि मैं आपको कैमरे के सामने नहीं हूँ और आपको सिर्फ और सिर्फ कागज़ देखकर यहाँ पर रुकना पड़ रहा है, चार्ट भी मेरे सामने नहीं है। तो नेक्स्ट वीक से मैं आपके सामने रहूँगा, तो तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। ज़रूर स्टडी पर्पज से इन सारे stocks को देखें, पिछले वीडियोस को देखें, जिससे आपका कॉन्फिडेंस गेन होगा कि यहाँ पर मार्केट में प्रॉपरली investing से बहुत सारे पैसे बनाए जा सकते हैं। तो मिलते हैं next week. Thank you very much, bye bye.